सो हेलो स्टूडेंट्स, ये जो क्वेश्चन है ये class 8 की मैथ से एक्सरसाइज 9.1 का 3 का सेकंड क्वेश्चन है। इसमें हम algebraic expressions को ऐड करेंगे। तो आइए देखते हैं, वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन है ऐड the following, ये सेकंड क्वेश्चन है, ठीक है। A minus B plus AB, दूसरा एक्सप्रेशन है b minus c plus bc, तीसरा एक्सप्रेशन है c minus a plus ac। यहाँ पर इसको हमें ऐड करना है। तो ऐड हम पहले कॉलम मेथड से करेंगे और फिर हॉरिजॉन्टल मेथड से करेंगे। बाय कॉलम मेथड, आपको जो अच्छा लगे आप वो करना। कॉलम मेथड में क्या है कि आप जो पहली एक्सप्रेशन है इसको एज it right कर लीजिए, जैसा है वैसे ही लिख लीजिए, यानी कि a minus b plus ab। उसके बाद में जब दूसरा लिखेंगे तो जो जिसके नीचे होगा, जैसे a है तो a वाला टर्म a वाले के नीचे, b वाला है तो b वाले के नीचे, अगर नहीं है तो कहीं और राइट करेंगे। जैसे ये b वाला है तो b वाले के नीचे राइट कर देंगे, c वाला यहाँ पे है नहीं तो यहाँ पे लगा देंगे माइनस c, और bc भी यहाँ नहीं है तो यहाँ लिख देंगे प्लस bc, है ना। जो सेम सेम नहीं है उसको अलग लिखेंगे, जो सेम सेम है वो उसके नीचे लिखेंगे। तो अब यहाँ पर देखो तीसरे में आएंगे तो यहाँ c है तो इसको c के नीचे, यहाँ माइनस ए है तो माइनस ए यहाँ पर है, इसके नीचे राइट करेंगे माइनस ए, और फिर प्लस ए सी है तो ए सी यहाँ नहीं है तो इसको थोड़ा अलग लिखेंगे, ठीक है। अगर आप ये कर ले गए तो समझो आपके लिए algebraic expressions को एडिशन करना आसान हो जाएगा। अब जब ऐड करेंगे तो आप ध्यान से देखो कि साइन अपोजिट है, प्लस ए माइनस ए। यहाँ देखो प्लस ए लिखा नहीं है लेकिन होता है, ठीक है, तो ये कट गया। अभी देखो यहाँ पर प्लस बी है और ये माइनस बी है, ये कट गया। अभी देखो यहाँ पे क्या है, प्लस है, क्योंकि कुछ लिखा नहीं तो प्लस ही होगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये कट जाएगा, अपोजिट साइन ये कट जाएंगे। अब देखो यहाँ पर ये क्या है कि प्लस ए बी है तो ये तो नहीं कटेगा भैया, यहाँ पे प्लस bc है और यहाँ पर प्लस ए सी है, तो इस प्रकार से इसमें जो आंसर होगा वो यही बचेगा, क्या, AB plus BC plus AC। अब इसको हम हॉरिजॉन्टल मेथड से करते हैं, बाय हॉरिजॉन्टल मेथड, ठीक है। आपको चाहे ये करना है चाहे ये करना है, दोनों करने की जरूरत नहीं है, उससे कोई भी फायदा नहीं होगा, मैं बता रहा हूँ बस आपकी जानकारी के लिए। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो पहली, अब देखो इसमें क्या है कि हॉरिजॉन्टल का मतलब होता है रो वाइज, आपको एक ही लाइन में तीनों एक्सप्रेशन लिखना है। साइन अगर ऐड कर रहे होंगे तो एडिशन का आएगा, जैसे यहाँ पर a minus b प्लस ए बी है, ये एक एक्सप्रेशन है तो एक ब्रैकेट लगाएंगे, एक ब्रैकेट के अंदर ये पूरा एक्सप्रेशन लिखेंगे। चूंकि हमें एडिशन करना है तो यहाँ पे प्लस साइन लगाएंगे। दूसरा ब्रैकेट में b minus c plus b c add कर रहे हैं तो प्लस साइन लगाएंगे। तीसरा expression c minus a plus a c। अब जब हम ब्रैकेट खोलेंगे तो यहाँ पे मिलेगा a minus b plus a b, plus है तो कोई भी चेंज होने वाला है नहीं, b minus c plus b c plus c minus a plus a c। ठीक है, पूरा लिख लिया हमने। अब ध्यान से देखना यहाँ पर क्या होगा, जो कट सकते हैं उनको हम काट देंगे यहीं पर। जैसे कि माइनस ये वाला a इस वाले a से कट जाएगा, ये प्लस a है और ये माइनस a है, ये माइनस b plus b से कट जाएगा, माइनस c plus c से कट जाएगा। अब बाकी नहीं कटने वाले हैं क्योंकि बाकी सब प्लस हैं, तो इनको राइट कर लेंगे। ठीक है, जो नहीं कटने वाले उनको क्या करेंगे, राइट कर लेंगे। तो ये प्लस ए बी जो है ये नहीं कटेगा, फिर प्लस bc जो है ये भी नहीं कटेगा, और फिर प्लस ac जो है ये भी नहीं कटेगा। अब देखो शुरू में आपको प्लस साइन दिखाने की जरूरत नहीं होती है, तो यहाँ पर ये हमारा आंसर हो जाएगा बाय हॉरिजॉन्टल मेथड से। तो आपका मन करे आप हॉरिजॉन्टल मेथड से कर लीजिए, आपका मन करे आप कॉलम मेथड से कर लीजिए। कभी कभी क्वेश्चन में पूछता है कि हॉरिजॉन्टल मेथड से करो या फिर कॉलम मेथड से करो, तब आपको उससे करना है, अदरवाइज आप कैसे भी कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट कि इस वीडियो में आप लोगों को समझा पाए होंगे। ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा, आप इसको नोट डाउन कर लें। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों को भी शेयर करें। हाँ, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करो कि भाई वीडियो आपको कैसा लगा। मुझे पता नहीं चल पाता है कि इस वीडियो में आप लोगों को समझा पाता हूँ कि नहीं पाता हूँ। तो अगर आप लोग कमेंट करोगे तो मैं अपने अंदर कुछ इंप्रूवमेंट लाऊंगा और मुझे बहुत खुशी होगी। ठीक है, तो वीडियो को कमेंट जरूर करें। Thank you class.